हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे आ चुके हैं, आप देख सकते हो। budget से रिलेटेड ज़्यादातर करके आपको टॉपिक्स यहाँ पे मिल जाएंगे। सो सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, ज़रूर उनको स्टडी करना। Rakesh Jhunjhunwala जी ने भी budget के बारे में क्या बयान दिया है, कौन से स्टॉक्स अच्छे हो सकते हैं, तो इस वीडियो को भी आप लोग चाहो तो स्टडी कर सकते हो। फर्स्ट टाइम अगर विजिट किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट करना। उसी के साथ साथ अगर आप चाहो तो फ्री STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके ऑल यहाँ पे भी सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। जैसे कि बहुत सारे लोगों ने भी रिक्वेस्ट किया है कि budget ये जो अभी हम लोगों को देखने को मिला है, राइट, हम लोगों ने कोई ऐसा नहीं करना चाहिए कि budget में जो स्टॉक्स को टेम्पररी फ़ायदा हो रहा है उनको हम लोग पिक करें। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इन्वेस्टमेंट की, मैं ट्रेडिंग की बात नहीं करता हूँ, ये इन्वेस्टमेंट वाला चैनल है। सो budget से रिलेटेड हम लोगों ने कौन से स्टॉक्स पे फोकस सबसे ज़्यादा रखना चाहिए जहाँ पे उनको बेनिफिट्स यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए ऐसे कुछ स्टॉक्स मैं आपको बताना चाहूँगा। वीडियो के शुरुआत में ही मैं डिस्क्लेमर देना चाहूँगा दोस्तों, लिस्ट बहुत लंबी है एंड ये कोई रिकमेंडेशन नहीं कि कल जाके आप इन्हें खरीदो करके। अगेन एंड अगेन कह रहा हूँ कि इन्वेस्टमेंट एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क है, बहुत सारी चीज़ें पढ़नी पड़ती है, बैलेंस शीट देखना पड़ता है, पी एन एल कंपनी के नंबर, फिर जाके आप लोग ज़रूर डिसीजन वहाँ पे ले सकते हो। बट चलिए budget के हिसाब से कौन-कौन से स्टॉक्स को एंड कौन से शेयर होल्डर की किस्मत बदल सकती है उनसे रिलेटेड बात करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों जेन टेक्नोलॉजीज, यस, अब मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप देख सकते हो budget पेश करते वक्त ही यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट आ गया जहाँ पे सीधा अपर सर्किट लग गया इस स्टॉक में। रीज़न बहुत ही सिंपल है, ड्रोन से रिलेटेड आप लोगों को पता है यहाँ पे फार्मर्स को यहाँ पे मदद करने की कोशिश यहाँ पे होने वाली है। अगर हम लोग बात करें केमिकल का इस्तेमाल करने की बात करें तो इसमें ड्रोन का बहुत बड़ा योगदान यहाँ पे रहेगा एंड सरकार ड्रोन बनाने वाली कंपनीज को यहाँ पे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फ़ायदा यहाँ पे दे सकती है। प्लस अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों आप लोगों को पता है ड्रोन का जो, अ, फा-, मतलब फ़ायदा मतलब, अ, इस्तेमाल की अगर हम लोग बात करें तो डिफेंस में भी यहाँ पे होने वाला है। तो इसके चलते जेन टेक्नोलॉजीज को आप लोग ज़रूर फोकस में रख सकते हो। अगेन कह रहा हूँ, इन्वेस्टमेंट डायरेक्टली ब्लाइंडली बिना सोचे नहीं करना है। आप अगर कंपनी के चार्ट पैटर्न को देखोगे तो यहाँ पे अभी ड्रोन में टेक्नोलॉजी जैसी चीज़ें हैं, ये अभी हम लोग को इवॉल्व होते हुए देखने को मिल रही है, इसलिए इस कंपनी के ऊपर आप लोग ज़रूर फोकस यहाँ पे रख सकते हो। एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो ये सबसे पहला वार्निंग मैं आपको देना चाहूँगा जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें डिफेंस की, यस, डिफेंस को भी सरकार ने बहुत ही अच्छा खासा फोकस में यहाँ पे रखा हुआ है। इंपोर्ट जितना हो सके बंद होगा तो आप लोग ज़रूर हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड इस कंपनी के ऊपर फोकस रख सकते हैं। कंपनी खराब नहीं है, बट आपको पता है डिफेंस में सरकार का बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट रहता है एंड ये तो सरकारी ही कंपनी है। हेलीकॉप्टर्स की बात करें, एयरक्राफ्ट की बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग से लेकर यहाँ पे उनके मेंटेनेंस तक का बिजनेस इनके पास है, तो ज़रूर आप एच ए एल को भी फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। रिस्की है नो डाउट, मैं यहाँ पे कह सकता हूँ सरकार है, सरकार ने बीच में इस कंपनी में स्प्लिट घोषित किया था, बाद में जाके वो कैंसिल किया था, तो इस तरीके की बहुत सारे रिस्की चीज़ें यहाँ पे होती रहती है। कंपनी बुरी नहीं है, बट ज़रूर आप इसको फोकस में रख सकते हो। जिस तरीके का सरकार का रवैया है कि इम्पोर्ट कम से कम होना चाहिए और भारत के कंपनीज़ को ही आगे लेके आना चाहिए, तो ये कंपनी तो बहुत ही सूटेबल है ऐसे एनवायरनमेंट के लिए। तो ज़रूर आप कह सकते हो इन कंपनीज़ के शेयर होल्डर को फ़ायदा हो सकता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों नो डाउट IRCTC को भी फ़ायदा यहाँ पे लॉन्ग टर्म में ज़रूर होगा। 400 ट्रेनें तो यहाँ पे चलने वाली स्पेशल ट्रेनें टिकट्स की बात करें, एंड मर्जर जितना वो न्यूज़ डिले हो जाएगा उतना ही अच्छा है, जितना क्योंकि देखा गया तो नुकसान तो कुछ नहीं बट फ़ायदा भी कुछ नहीं है, ऐसी बात है। तो IRCTC अगर सेपरेट रहेगा तो ही बेहतर है। फिलहाल तो मेगा मर्जर का कोई न्यूज़ यहाँ पे नहीं है, तो IRCTC शेयर होल्डर के लिए एक पॉजिटिव साइन है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे पकड़ सकते हो। अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, IRCTC कोई खराब स्टॉक नहीं, जिन लोगों ने अभी अभी एंट्री की है उनको ही ये खराब लगता है। छः महीने पहले भी अगर आप एंट्री करते स्टिल आपको सत्तर परसेंट से ज़्यादा रिटर्न है। हाँ, जिन लोगों ने भागती हुई ट्रेन पकड़ने की कोशिश हमेशा की तरह करते टॉप पे बाय किया है, उनके लिए ये बहुत ही बुरी बात रहेगी कि ये फिलहाल नीचे है, बट देखिए कंपनी खराब नहीं है, ये इसके पहले भी ऐसे अप्स एंड डाउन यहाँ पे चलते रहते हैं। पेशेंस होना चाहिए। अगर आप सिर्फ रिटर्न देख के तेज़ी देख के आए होंगे तो मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग ऑलरेडी निकल भी गए होंगे। जो लोग एक्चुअल में इन्वेस्टमेंट करते हैं कंपनी के बिजनेस को देख के ही डिसीजन लेते हैं। नेक्स्ट बात करें तो दोस्तों नो डाउट फाइव जी को सरकार बढ़ावा देने वाली है, एंड वैसे भी ये दो ही प्लेयर्स है अभी, रिलायंस एंड एयरटेल। मैं इसके पहले भी आपको बोल चुका हूँ कि अगर आपको ये लगता है कि फ्यूचर में टेलीकॉम में बहुत अच्छा स्कोप है तो प्लीज़ किसी एक कंपनी को मत खरीदना। एक कंपनी को मतलब सिर्फ एक कंपनी को मत खरीदना। बताने का मकसद क्या है, खरीदते हो तो रिलायंस एंड एयरटेल दोनों के साथ जाना। चाहो तो रेशो थोड़ा बहुत कम रख सकते हो, आपको रिलायंस अच्छा लगता है तो सेवन इस टू थ्री रख लेना, अगर आप चाहो तो एट इस टू टू भी रख लेना, बट कुछ ना कुछ अमाउंट एयरटेल के साथ भी रख लेना, आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ये दो ही प्लेयर है फिलहाल। वोडाफोन आइडिया तो बस सर्वाइवल चल रहा है, तो ज़रूर इन कंपनीज को एंड इन प्लेयर्स को अच्छा खासा फ़ायदा फाइव जी के तहत यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। देन दोस्तों नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की बात करें तो वहाँ पे भी देखा कि ऐसा कोई ऐसा सच रिस्ट्रिक्शन वाली बातें तो देखने को यहाँ पे नहीं मिली, एंड ये भी कंपनी वैसा अच्छा ही काम करती है। आगे डिजिटलाइजेशन की बात करें तो एफ एल इंडिया की बात करें, रूट मोबाइल की बात करें, कमाल की कंपनी है, तो ज़रूर आप इनके शेयर होल्डर है तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको कोई नुकसान यहाँ पे नहीं है, आप ज़रूर कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। कोई भी अलग लेवल का प्रेशर देखने को यहाँ पे नहीं मिला। इनफैक्ट इन सारी चीज़ों को आगे जाके सरकार की ओर से ही मदद यहाँ पे मिल भी सकती है। नेक्स्ट बात करें नज़ारा टेक्नोलॉजीज, ये भी एक बहुत अच्छी कंपनी है। सरकार ने इससे रिलेटेड भी एक पॉइंट यहाँ पे बोला था, जो कि फर्स्ट वीडियो में मेरा पॉइंट वो मिस आउट हो गया, कोई बात नहीं, अभी मैं आप लोगों के सामने रख देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो Nazara tech advances as a budget offer the talent boost to a gaming industry. Yes, तो ये बात का भी स्पेसिफिकली जिक्र यहाँ पे करते हुए देखने को मिला था, तो नज़ारा टेक को भी आप लोग फोकस में रख सकते हो। ये कंपनी को मैं एक बात आपको ज़रूर कहना चाहूँगा, अगर आप एक साल, दो साल, तीन साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो मत करो। फिर अगर आपको बहुत ही अच्छे वेल्थ क्रिएशन करना है, मतलब पाँच दस साल का अगर आपको रिस्क लेना है, इतना बड़ा रिस्क, हाँ ऑब्वियसली इस कंपनी में बहुत बड़ा स्कोप है। अभी आप लोगों ने देखा भी होगा माइक्रोसॉफ्ट ने जो कंपनीज वहाँ पे खरीदी थी, जो कैंडी क्रश की अगर हम लोग बात करें, कॉल ऑफ ड्यूटी जैसे गेम बनाने वाली कंपनीज़ की अगर हम लोग बात करें तो बहुत बड़ा फायदा उन कंपनीज को होने वाला है। एंड नज़ारा टेक का बिजनेस भी यूएस से बहुत बढ़िया आता है, 40% से तो ज़्यादा तो आता ही है। तो ज़रूर इन कंपनीज को लॉन्ग टर्म के लिए आप लोगों ने विचार में रखना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें रियल इस्टेट को, आप लोग देख सकते हैं आज के दिन ओबेरॉय रियल्टीज 5 से 6% की तेज़ी। देन उसी के साथ साथ अगर हम लोग मैक्रोटेक डेवलपर्स की बात करें, लोधा बिल्डर्स, गोदरेज प्रॉपर्टीज, तो रियल इस्टेट के ऊपर भी आप लोग जरूर फोकस यहाँ पे रख सकते हो। एंड एक नेक्स्ट डिस्क्लेमर में बहुत बड़ा डिस्क्लेमर जरूर देना चाहूँगा, क्योंकि मैंने इससे रिलेटेड आपको कहा था कि यस ये कंपनी मैंने रिसेंटली बाई की है, तो फिलहाल आज के दिन यहाँ पे तो सर्किट लगा है। सो सर आपको बहुत बड़ा मतलब फ़ायदा हुआ है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने इसको खरीदा था समवेयर अराउंड 400 के ऊपर कुछ तो खरीदा था, तो अभी तक जो सर्किट लगा है मतलब ये पिछले दिनों में नीचे आया था, तो अभी थोड़ा बहुत यहाँ पे भाग रहा है। चलो अच्छी बात है, यहाँ पे मेरा नज़रिया बहुत ही लंबा है इस कंपनी से रिलेटेड। देख लेते हैं, मैंने एक रिस्क लिया है। अगर आप ये भी सोच रहे हो कि चलो मैं भी खरीद लेता हूँ, कल मैं शायद से इसमें से एग्जिट भी हो सकता हूँ, परसों भी हो सकता हूँ, अगर मुझे कंपनी में कोई गड़बड़ी लगे तो, क्योंकि कंपनी बहुत ही छोटी कंपनी है, ये डी मर्जर हुआ है, इसलिए यहाँ पे मैंने इस कंपनी में फोकस रखा हुआ है। 3000 करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है, पता नहीं आगे जाके कितना अच्छा करेगा नहीं करेगा, बहुत बड़े बड़े करेक्शंस आ सकते हैं इसके बीच में भी। ये देखो कंपनी आराम से कितना गिरा था, लगभग 50% हुआ था, आधा हुआ था कंपनी, देखो फिफ्टी, फिफ्टी वन परसेंट क्रैश हुआ था, एकदम फटाफट क्रैश हुआ था। तो इसलिए कहना चाहूँगा थोड़ा सा संभाल के रहना, ऐसा ही नहीं कि ईजी नहीं है इस कंपनी में इन्वेस्ट करके रहना, बहुत बड़ा बेट है। 55% ये देखिए आपके सामने ही है, इतना बड़ा क्रैश भी यहाँ पे हुआ था। तो इतना ही कहना चाहूँगा कि संभाल कर रहना, ब्लाइंडली कुछ भी चीज़ों को फॉलो मत कर लेना। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो प्रिंस पाइप, ये आप सभी लोगों को पता है, अ, जो जल से रिलेटेड योजना हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है, घर तक पहुँचाएंगे कैसे, तो पाइप्स तो चाहिए, तो ऑलरेडी ये मैं कवर कर चुका हूँ। एस्ट्रल, प्रिंस पाइप, ये कंपनी पर्सनली मुझे अच्छी लगती है। आप चाहो तो फिनोलॉक्स, अ, फिनोलेक्स के साथ जा सकते हो, सुप्रीम इंडस्ट्री के साथ जा सकते हो, राइट, वो आपकी मर्जी। बट प्रिंस पाइप बहुत रिस्की है, मैं इसके पहले भी आपको बता चुका हूँ। देन इंफ्रा की बात करें तो ये फटाफट कवर करूंगा, एल एन टी ऑलरेडी मैं बता चुका आप लोगों को। अगर स्टील में किसी को इंटरेस्ट है तो आप ए पी एल अपोलो ट्यूब्स ज़रूर इसको भी यहाँ पे, पे आप लोग फोकस में रख सकते हो। देन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो अल्ट्राटेक सीमेंट, इस कंपनी को भी आप लोग ज़रूर फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। सीमेंट में रिलेटेड यही एक कंपनी नज़र आती है। एफ एल को तो ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ। सो दोस्तों ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जो कि आप लोग कह सकते हैं कि budget के चलते इनको डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली थोड़ा बहुत फायदा होगा। ऐसा कोई बात नहीं कि इसके अलावा भी बहुत सारे स्टॉक्स है, आप देख सकते हैं फार्मा वाले कंपनीज को भी बहुत सारा फायदा यहाँ पे हुआ है। बट ये ऐसे कुछ कंपनीज है जो कि थोड़ा बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग भी है एंड थोड़ा बहुत फायदा इनको यहाँ पे budget से यहाँ पे ज़रूर होगा। सो अगर आपके पास ये कंपनीज है तो बेचने से पहले आप लोग ज़रूर इन सभी चीज़ों का अच्छे से डिटेल में स्टडी यहाँ पे कर लेना। सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।